हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ जी के सेक्षिन, इससे पहले मैं किमिस्ट्री, बाइलोजी और साइकोलोजी सेक्षिन की वीडियो भी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, तो आप उनको भी जाके देख लें, जी क की बात में बताऊं, तो आप जी के जितना ज़्यादा पढ़ोगे, उतना आपके लिए ही बैनिफिशल है, क्यूंकि आपको हर एक या कोई भी पेपर क्वालिफाइ करना होता है, आपको जी के सक्षिन तो आता ही आता है, तो जी के आपका हर एक फिल्ड में, हर एक जगा ह है, और जो आपका टाइट में जी के पोर्शन रहता है, वो बहुत अनेक्सपेक्टेड रहता है, तो आप जी के पोर्शन भी अच्छे से पढ़ लें, जी के में आपको पढ़ना क्या कहा है, हपी जी के यानि हिमाचल परदेश का जी के जनर नॉलेज और करेंट अफियर् आप अपने लास्ट इक्स मन्त के करंट अफियर्स कंप्लीट कर लें, अगर आप वन यर तक के करंट अफियर्स कर पाते हो, तो आपके लिए ही बैनिफिशल है, तो आपको पढ़ना है हपी हिस्ट्री हिमाचल परदेश का इतिहास, जिसमें आपको पढ़ना है सोर्सिज हिस्ट्री, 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 हिस्ट्रीकल परदेश, हिस्ट्रीकल परदेश, हिस्ट्रीकल परदेश, हिस्ट्रीकल परदेश, हिस्ट्रीकल परदेश, हिस्ट्रीकल परदेश, हिस्ट्रीकल से जो आपकी हील स्टेट्स है उनकी रिलेशनशिप तन हिमाचल प्रदेश गुप्तकाल, गुप्तवतरकाल, मुर्यकाल, मुर्योतरकाल and four ancient districts of HP जो हिमाचल प्रदेश के पहले के प्राचिन जो चार जिले हैं उनके बारे में अच्छे से पढ़ें then geography portion से आपको पढ़ना है basic information of हिमाचल प्रदेश then smallest in HP, largest in HP यानि की जैसे बहुत सारी questions पते है smallest और largest से की छोटा जिला, बडा जिला, जन संख्या वाईज, एरिया वाईज इस तरह से then soil in हिमाचल प्रदेश then mountain passes in हिमाचल प्रदेश, hydroelectric projects in हिमाचल प्रदेश, waterfalls in हिमाचल प्रदेश then districts of HP हिमाचल प् यानि की नदिया ओफ हिमाचल प्रदेश then glaciers, mountains, passes and jords, darray and jords then mountain peaks यानि हिमाचल की then forts located in हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के किले then temples, water projects, lakes, national parks of HP ये आप अच्छे से पढ़ लें, geography section से then आपका रहता है economy and politics of हिमाचल प्रदेश, इसमें से आपको पढ़ना है politics of statehood, then हिमाचल प्रदेश judiciary, then agriculture and horticulture in हिमाचल प्रदेश, then हिमाचल प्रदेश, लोकसभा, राजय सभा and विधान सभा, then हिमाचल प्रदेश welfare schemes, then ministry of हिमाचल प्रदेश, last में आपको पढ़ना है district wise complete information, यानि की जो हिमाचल प्रदेश की जितनी भी districts हैं, उनकी बारे में कुछ और topics मैंने note करें हैं, जिसमें से अपके question पूछ लिए जाते हैं, तो आप इन topics को पढ़ना ना भूले, जिसमें आपका रहता है sports, education, awards, then important persons, fair and festivals, folk dances of हिमाचल प्रदेश, फिर buddhist monasteries, then paintings, then books and their writers, language and health development. then आपके कुछ और topics हैं, जिसमें आपके important dates and days ये पूछ ले जाते हैं, जैसे water day, earth day, इस तरह से question पूछ ले जाते हैं, then currency of different countries, then countries with their national games, and players in different games, then important cups and trophies, तो ये सारी topics भी आप अच्छ से कर लें, जिके आप जितना जादा पढ़ोगे, उतना ही अच्छा है, इसके अलावा भ more topics हो, तो आप वो सब कर सकते हो, I hope जो मैंने आपको topics बताए, वो आपको अच्छे लगे होंगे, अच्छे लगे होंगे, तो मेरी वीडियो को like करें, share करें, और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले, thank you